डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी केनिडा यूकरेनी फॉज को मजीद हत्यार देने के तरीके तलाश कर रहा है ट्रूडो ने कहा हम कोशिश करते रहेंगे और हर मुम्किन तरीके से मदद करते रहेंगे नेटो चीफ का कहना है कि यूरप के मश्रीकी हिस्से में मजजीद फॉजी भेचने के लिए ग्रीन लाइट तयार है केनिडा के अपोजिशन पार्टी का केनिडा में कोरोना की पाबंदियों को खतम करने का मुतालबा ज्यादा देर तक पाबंदियों का सामना नहीं कर सकते हुकूमत का कहना है कि पहले ही पाबंदियों को काफी हद तक कम कर चुके है क्यूबेक में मजजीद में नमाजियों को शहीद करने वाले ने सजा कनेडियन सुप्रीम कोर्ट में चालेंज कर दी मुल्जिम को दो बार उमर कैट की सजा सुनाई गई थी कानूनी माहिरीन का कहना है कि इस फैसले की असराथ कैनेटा में दीगर हाई प्रोफाल कैसिस पर पर सकते हैं यूकरेन ने रूस का एक जंगी बहरी जहास तबाह कर दिया यूकरेनी फास के हमले के बाद रूसी जहास में आख लग गई यूकरेनी सियासदान के लिया करोरो डॉलर्स की मनी लॉडरिंग करते हुए ग्रफतार यूकरेन पर रूस के हमले से आलमी सलामती को खत्रा है नेटो चीफ का कहना है कि यूकरेन के शहरियों पर रूसी हमले की सख मजब मत करते हैं यूकरेनी सदर का कहना था कि बगर किसी पादनी के फाजी दाथ ही जरूरत है हैदलाइज आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ Laundry is no longer a hassle Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer For a convenient, eco-friendly, yet powerful wash Hypoallergenic, safe for sensitive skin Say no to bulky plastic jugs and bottles No more measuring and spilling Just one strip for a load Simple and squeaky clean Plastic-free, biodegradable packaging Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free Order now at www.ecofreshcanada.ca Or at Amazon अब अगला message आपके car और home insurance में भारी बचत का क्या आपके घर या car की insurance का renewal due है और आपको तलाश है सही coverage के साथ-साथ अच्छे rates की तो आज ही call करे all state के रवी को और पाएं rates में बचत और बहतरीन services Hindi, अंग्रेजी, पंचावी, उर्दू में services देते हैं Call Ravi today 647-492-9236 647-492-9236 You are in good hands with all state TAC TV के बिनलक्वामी खबरों के साथ मैं हूं रुक्साश शेहसाद Welcome back वजीर आजम जेस्टिन टूरो ने जमरात को नेटो रहनुमाओं के हंगामी इजलास के बात कहा के कैनिडा यूकराइनी फॉच को मजीद हतियार देने की तरीके तलाश कर दाए है मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में वजीर आजम जेस्टिन टूरो ने जमरात को नेटो रहनुमाओं के हंगामी इजलास के बात कहा के कैनिडा यूकराइनी फॉच को मजीद हतियार देने के तरीके तलाश कर रहा है टूरो ने कहा हम कोशिश करते रहेंगे के लिए भी पूर रसम है टूरो ने इस बात का भी इशारा दिया कि उनकी हकूमत माजी के मकाबले में ज्यादा बहतर तरीके से दिफाई इखराजात बढ़ाने के लिए तया है गुजिश्टा चंद हफ़तों के दौरान टूरो से केनिडा के दिफाई बजट के बारे में बारहा पूछा गया लेकिन उन्होंने बराहरास जवाब देने से इंकार कर दिया उन्होंने युक्राइनी फौर्जियों को हत्यार देने का वादा किया जबके उनकी अपनी वजीर दिफाँ अनीता आनन ने अवामी स्था पर एतराफ किया है केनिडा की फौर्ज के पास अतिये के लिए दस्तियाब इज़ापी हत्यारों का जखीरा बड़ी हद तक खत्म हो चुका है वजीर आजम ने इस बारे में कोई तफसिलात पेश नहीं की के कैनिडा क्या हिस्सा डाल सकता है क्या खरीच सकता है नेटो के सेक्रेटरी जर्णल जीन्स स्टोल्टन बर्ग का कहना है के पाजी इतिहात के तवील मुदती डिटेंडन्स और दिफाई अंदास को दुबारा तर्थीद देने के लिए मुझाकरात के हिस्से के तारप यॉरप के मश्रुकी हिस्से में मजीद पाजी भेजने के लिए ग्रीन लाइट तयार है सरवरा इज़ास के एधाफ के बारे में बात करते हुए स्टोल्टन बर्ग ने मजीद कहा कि नेटो इतिहादियों को इतिहाद का मुझाहरा करने और इस सलामती बहरां से मिलकर निमचनी की जरूरत है उन्होंने तवक्व जाहर की कि इतिहादी दिफाई इखराजात में ज्यादा माली सरमायकारी के ऐलानात करेंगे उन्होंने कहा कि हमें मज़ید काम करने की जरूरत है और इसलिए हमें मज़ीद सरमायकारी करने की जरूरत है और पौरी तोर पर एक नया एहसास पैदा हुआ है टूडो को कैनेडा की दिफाई बजट को फरोग देने के लिए दबाओ का सामना करना पड़ेगा जो नेटो के अंदाजों के मताबिक 2021 में मुल्की मजमूई मुल्की पैदावार का 1.39 पीसद है कैनेडा के अपोजिशन जमाद, कंसरवेटिव पार्टी, विफाकी हकूमत को बाकी तमाम पाबंदियों को कोविड-19 खतम करने के लिए दबाओ में मजीद इजाफा कर रही है इस हवाले से मजीद चानते हैं कैनेडा की अपोजिशन जमाद, कंसरवेटिव पार्टी, विफाकी हकूमत को बाकी तमाम कोविड-19 पाबंदियों को खतम करने के लिए अपने दबाओ की तजदीद कर रही है इस बहस में के मुल्क को सहथ के इस बहरान के दो साल बाद तमाम वबाई एक्दमाद से आगे बखना चाहिए पार्टी ने जमिरात को हाउस आफ कामन्स में एक तहरीक पेश की जिसके जरीये हकूमत को विफाकी, सरकारी मुलासमीन, ट्रांसपोर्ट वर्कर्स, कैनिडा आम्ड पोर्सिस के एहलकारों और आर्सी एमपी के लिए वैक्सीन के मैंडेट जैसे एक्दमाद को तर्क करने पर मजबूर करने की एक कानून साजी की कोशिश की गई, उपोजिशन पार्टी का कहना है कि वो चाहते हैं कि इन तमाम एक्दमाद को फौरी तोर पर उठाया जाए, उनका कहना है कि कैनेडियन्स ने नौवल करोना वाइरस के फैलाओ को रोकने के लिए काफी काम किया है, कंसरवेटिव एमपी माइकल बेरिट ने कॉमन्स में बहस के दोरान कहा कि हमसे इन पाबंदियों के तहर घर मौयन और मुदद तक रहने की तवकों नहीं की चाह सकती है, हकूमत पहले ही कह चुकी है कि यकूम अपरेल से इसने मुकमल तोर पर वैक्सीन लगवाने वाले सफर से मतालिक स्यादा तर कोविड नाइटीन पाबंदियों को खतम कर दिया है, अगरचा कुछ पाबंदिया नर्म हो जाएंगी या मुकमल तोर पर खतम कर दी जाएंगी, हकूमत फिर भी खायर मुलकी शहरियों के सफर को रूप देगी, और हवाई जहाजों और ट्रेनो में सवार तमाम मुसाफरों से मास महने और वाक्सिनेशन का सबूत दिखाने की जरूरत है। के लिए एहल नहीं होंगे। बिसुनेट के मुकदमे में प्रॉसीक्यूटर्स ने असल में पेरॉल की ना एहली के मुसलसल छे अद्वार के लिए कहा था जिनकी कुल तादाद एक सो पच्चास साल थी। क्यूबैक की कोट अपील ने इसकी पेरॉल की एहलियत को 25 साल तक क पर सकते हैं। केनेडियन मुसल्मानों की नैशनल कांसल के वकील ने कहा कि जहां अदालतों को जालमाना और गर्मामूली सजा से गुरेस करना चाहिए वहीं सजाएं भी मतनासिप पूनी चाहिए। वरना मुचरिम ज्यादा से ज्यादा लोगों को गतल करने का ने बयान में कहा कि रूस के जहरे कबज़ शहर बर्जीस की बंदरगा पर रूसी जंगी जहास को तबाह कर दिया गया जबके दीगर दो जहासों को नुकसान पहुचा यूकरेन ने रूस का एक जंगी बहरी जहास तबाह कर दिया जबके दो जहासों को नुकसान पहुचा गर्मल्की मीडिया के मताबिक यूक्राइन के वजारते दिफ़ा ने बयान में कहा कि रूस के जेरे खब्जा शेहर बर्जीस की बंदरगाह पर रूसी जंगी जहास को तबाह कर दिया गया जबके दीगर दो जहासों को नुकसान पहुचा यूक्राइनी पॉच के जहास को निशाना बनाने के बाद जहास में आख लग गए यूक्राइन की डिप्टी वजीरे दिफ़ान मीडिया से गुफटगू में कहा कि रूस के बड़े हदफ को निशाना बनाया गया है जिस रूसी जहास को निशाना बनाया गया है इसमें 20 टे और चार सो फॉजियों की गुंचाइश थी रूस ने जहास की तबाही के बारे में कोई रदे अमल नहीं दिया जंग्जदा मुल्क यूक्रेन के सियासतदान और यूरीनियम के बड़े ताजे की एहलिया अर्वो रुपए की मानी लॉंडरिंग करते हुए गिरिफतार हो नेटो रहनुमाओं ने टहादी रूसी जहरियत की मुखालपत करने यूकरेन की इमदाद और तमाम इतहादियों की सलामती का दिफा करने के लिए मुताहिद और पूर रज़म रहने का इजहार किया है। मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में नेटो रहनुमाओं ने टहादी रूसी जहरियत की मुखालपत करने यूकरेन की इमदाद और तमाम इतहादियों की सलामती का दिफा करने के लिए मुताहिद और पूर रज़म रहने का इजहार किया है। नेटो रहनुमाओं ने मुश्तरका ऐलामिये में कहा है कि यूक्राइन पर रूस के हमले से आलमी सलामती को खतना है। यूक्राइन के शेहरियों पर रूसी हमले की सक्त मुझामत करते हैं। नेटो इतिहादियों ने वलखारिया, हंग्री, रूमानिया और सल्वाकिया में मजीद चार जंगी गुरुप काइम करने पर भी इतिफाक किया है। इसे कबल यूक्राइन के सदर विलादर मिर्जलनस्की ने कहा कि अपने लोगों और शेहरों को बचाने के लिए यूक्राइन को बगएर किसी पाबंदी के पौजी इमदाद की जरूरत है। बिल्कुल इसी तरह जैसे रूस यूक्राइन खिलाफ पाबंदियों के बगएर मुकमल हत्यार का इस्तिमाल कर रहा है। वीडियो लिंके जरिये नेटो नुमाइंदों से बात करते वे जैलनस्की ने शिक्वा किया कि नेटो ने अभी तरक ये नहीं दिखाया कि इतिहात लोगों को बचाने के लिए क्या कर सकता है। ही किया है टैक टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबर और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैक टीवी डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंद उर्दू अनली अट टैक टीवी